फरवरी 2000 में सरकार ने राष्ट्रीय जनसंख्या नीति की घोषणा की थी, जिसमें एक पैनल गठित किया गया था, जिसकी अध्यक्षता एम एस स्वामीनाथन जी ने की थी। उसी के तहत 11 मई 2000 को राष्ट्रीय जनसंख्या आयोग का गठन किया गया है। बात करें बौने ग्रह की, यानी कि ड्वार्फ प्लैनेट, तो ऐसे खगोलीय पिंड जो कि सूर्य की परिक्रमा करते हों, पहली चीज़। दूसरा ये कि ऐसे खगोलीय पिंड जिनका द्रव्यमान इतना हो कि वो अपने आसपास के दूसरे छोटे पिंडों से, पिंडों के गुरुत्वीय बल से प्रभावित ना हो और एक विशेष कक्षा में सूर्य की परिक्रमा करते रहे। तीसरी बात, ऐसे खगोलीय पिंड जिनका कोई भी उपग्रह ना हो। चौथी बात, इनके आसपास कोई भी दूसरा पड़ोसी ग्रह ना हो। अगर ये चार तथ्य कोई भी ग्रह फॉलो करता है तो उसे हम बौना ग्रह कहते हैं। कजरी की अगर बात करें तो कजरी उत्तर प्रदेश का प्रसिद्ध लोकगीत है, जिसकी उत्पत्ति मिर्ज़ापुर मानी जाती है। कजरी लोकगीत सावन के महीने में गाया जाता है। अगर उत्तर प्रदेश के अन्य लोकगीतों की बात करें तो ब्रज क्षेत्र में झूला और होरी गाया जाता है। झूला सावन में गाया जाता है और होरी फागुन में गाया जाता है। नाग मिसाइल के हेलीकॉप्टर रूप से मतलब ये है कि नाग मिसाइल को हेलीकॉप्टर से लॉन्च किया जा सकता है, जिसका नाम हेलिना है। हेलिना में हेली का मतलब होता है हेलीकॉप्टर और ना का मतलब है नाग। अगर नाग मिसाइल की बात करें तो इसके पांच अलग अलग वर्जन हैं जिनकी अलग अलग रेंज है, मतलब परिसर है जहां तक वो हिट कर सकती हैं। नाग मिसाइल की जो रेंजेस हैं वो हैं 500 मीटर से लेके 20 किलोमीटर तक। हेलिना जो इसका हेलीकॉप्टर लॉन्च्ड वर्जन है उसको हम ध्रुवास्त्र भी कहते हैं। सातवां वर्ल्ड सिटीज़ समिट पाँच से नौ जुलाई के बीच में सिंगापुर में आयोजित किया गया। इस कार्यक्रम में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को आमंत्रित किया गया था। इस कार्यक्रम का विषय था liveable and sustainable cities adapting to a disrupted world. FIFA football world cup 2022 Qatar में आयोजित किया जाएगा। अगर हम बात करें फीफा की तो फीफा का फुल फॉर्म होता है federation international de football association, जो कि फ्रेंच में है। इसकी स्थापना 21 मई 1904 में की गई थी और जब स्थापना की की गई थी वो जगह थी पेरिस, यानी कि फ्रांस में। लेकिन वर्तमान में फीफा का जो हेडक्वार्टर है वो है जूरिख, जो कि स्विट्ज़रलैंड में है।
भारत का पहला hot air balloon wild life safari Madhya Pradesh के बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में स्थापित किया गया है। यह हॉट एयर बलून बफर क्षेत्र तक ही सीमित रहेगा, जहां से लोग बाघ, तेंदुए, भारतीय भालू और अन्य जंगली जानवरों को ऊंचाई से देख पाएंगे। अगर हम बात करें बफर क्षेत्र की तो आ, कोई भी टाइगर रिजर्व या ये कहें कि जैव आरक्षित जो क्षेत्र होते हैं उनको तीन भागों में विभाजित किया जाता है। पहला है आपका कोर जोन, दूसरा है आपका बफर जोन और तीसरा है आपका संक्रमण जोन या संक्रमण क्षेत्र या ट्रांजिशन जोन। ठीक है, कोर जोन में किसी भी तरह की मानव गतिविधि नहीं होती है, हालांकि वहाँ पे रिसर्च से संबंधित लोग या कुछ मैनेजर वगैरह प्रबंधन के लिए रह सकते हैं। बफर जोन में थोड़ी सी मानव गतिविधियों को अनुमति दी जाती है, जैसे कि अनुसंधान का कार्य हो सकता है, नेचुरल वेजिटेशन हो सकता है, कृषि के लिए भूमि का उपयोग किया जा सकता है, या आप मत्स्य पालन का कुछ कार्य कर सकते हैं, एजुकेशन ट्रेनिंग से संबंधित कुछ कार्य किया जा सकता है बफर जोन में। और आखिरी होता है ट्रांजिशन जोन, जो जिसमें कि पर्यटन आदि कार्य किए जा सकते हैं। ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर मतलब कि पूर्वी मालवाहक समर्पित गलियारा, ये 1840 या 1875 इस तरह की रेंज में एक माल और माल ढुलाई के लिए भारत का एक गलियारा है, जो कि पंजाब के लुधियाना से लेकर पश्चिम बंगाल के दनकुनी तक फैला हुआ है, या ये कहें कि जिसका निर्माण किया जाना है। इसके साथ ही वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर भी बनाया जाना है, जो कि 1490 किलोमीटर के करीब की लंबाई का है। और ये जो पश्चिमी वाला डेडिकेटेड कॉरिडोर है, ये आपका मुंबई के जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट से लेके और उत्तर प्रदेश के दादरी तक फैला हुआ है। गुजरात में भारत की पहली लिथियम रिफाइनरी स्थापित की जाएगी। इसके लिए सबसे बड़ी नवीकरणीय ऊर्जा कंपनियों में से एक मणिकरण पावर लिमिटेड लगभग 1000 करोड़ रुपए का निवेश करेगी। इस रिफाइनरी के लिए लिथियम अयस्क को ऑस्ट्रेलिया से आयात किया जाएगा, क्योंकि भारत में लिथियम का पर्याप्त उत्पादन नहीं होता है। तो ये थे कुछ परीक्षा उपयोगी प्रश्न। अगर आपको ये पसंद आए हों तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।